Welcome to Vidyalay Study Point. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे class 12 के कुछ सब्जेक्ट के सिलेबस रह गए थे। आज की इस वीडियो में हम एक सिलेबस करने वाले डिस्कस, उसका नाम है business studies. ये सब्जेक्ट जो है काफ़ी ज़्यादा बच्चों के पास भी होते हैं एंड इस सब्जेक्ट का भी हम सिलेबस डिस्कस कर लेते जो 2024 और 25 का होने वाला है। एंड आज की इस वीडियो में हम इसका मिड टर्म का सिलेबस डिस्कस करेंगे। इससे पहले हमने फाइनल का ऑलरेडी सिलेबस डिस्कस कर लिया इसका, तो आप वहां जाकर देख सकते हैं, या आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा चैनल का या वीडियो के प्लेलिस्ट का, आप वहां से देख सकते हैं। चलिए जो हम सिलेबस डिस्कस करें जिसका एग्जाम सितंबर अक्टूबर में होता है, तो उसके लिए है ये। आइए डिस्कस करते हैं सिलेबस को, वीडियो में आगे बढ़ते हैं। एंड आगे बढ़ने से पहले अगर आपका कोई डाउट रहता है तो आप मुझसे इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं। मेरी इंस्टाग्राम आईडी आप सभी के सामने है, कृष्णा साहनी जीरो एट करके। कोई भी डाउट हो सिलेबस के रिकॉर्डिंग, रिगार्डिंग या कोई और भी डाउट रहता है तो आप मुझसे यहाँ पे पूछ सकते हैं। चलिए सिलेबस की तरफ आए तो इसके अंदर आपकी दो बुकें हैं, व्यवसाय अध्ययन भाग वन एंड व्यवसाय अध्ययन भाग दो। ये हिंदी मीडियम में आप बुक देख रहे हैं एंड अगर इंग्लिश मीडियम में देखें तो business studies part one and यहाँ पे business studies पार्ट टू। ये आपकी दो बुक रहती है class 12 के अंदर, ठीक है। ये आपको पढ़नी होती है business studies के अंदर। बाकी मैं आपको मिड टर्म का सिलेबस दिखा रहा हूँ, तो मिड टर्म में सिर्फ आपकी एक ही बुक पूछी जाएगी, वो है business studies पार्ट वन वाली, ठीक है। तो चलिए इसको डिस्कस करते हैं हम ये वाली बुक को। तो यहाँ पे अगर आप इसके चैप्टर्स को देखेंगे तो ये टोटल आपको आठ चैप्टर दिखाई दे रहे, जिसके अंदर जैसे पहला चैप्टर है प्रबंध की प्रकृति एवं महत्व, दूसरा चैप्टर है प्रबंध के सिद्धांत, तीसरा चैप्टर है व्यवसायिक पर्यावरण, चौथा है नियोजन, पांचवा है संगठन, छठा है नियुक्तिकरण, सातवां है निर्देशन और आठवां नियंत्रण। ये हिंदी मीडियम में आप चैप्टर्स देख रहे हैं यहाँ पे एंड हम दोनों ही मीडियम में आपको प्रोवाइड करवा रहे हैं। जस्ट आप यहाँ पे इंग्लिश मीडियम में भी देख सकते हैं। जैसे कि चैप्टर वन है nature and significance of management हो गया, चैप्टर टू है principles of management, chapter three है बिजनेस एनवायरनमेंट, चौथा चैप्टर है प्लानिंग, पांचवा है ऑर्गेनाइजिंग, छठा है स्टाफिंग, सातवां है डायरेक्टिंग एंड आठवां जो है कंट्रोलिंग। ये आठ चैप्टर इंग्लिश मीडियम वाली जो बुक होगी उसके अंदर आपको देखने को मिलेगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप जो है मोस्ट लाइकली जो सीबीएसई क्वेश्चंस बैंक होते हैं ये परचेज करें अपने एग्जाम्स की तैयारी के लिए। और ये oswalpublishers का है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। जैसे आप business studies का जो है सिलेबस देख रहे हैं तो इसका भी आपको जो है most likely CBSE questions bank मिल जाते हैं, जो आपके एग्जाम्स में जो है अच्छे नंबर स्कोर करने में आपकी मदद करेंगे। अभी इसमें तीस परसेंट डिस्काउंट चल रहा है, अगर आप इसे परचेज करना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, Buy Link, एंड मैं आपको वेबसाइट का लिंक भी दे दूंगा, वहां से आप और भी सब्जेक्ट के देख सकते हैं। जैसे आप यहाँ पे इकोनॉमिक्स का देख रहे हैं, इसके अलावा पॉलिटिकल साइंस, हिस्ट्री, ज्योग्राफी और भी सब्जेक्ट के आपको क्वेश्चंस बैंक मिल जाते हैं। क्वेश्चंस बैंक जो है आपको अगर आप एनसीईआरटी बुक पढ़ते हैं तो ये आप जो है एनसीईआरटी, ये आप बुक पढ़ते तो इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट चीज़ होती है इसके अंदर तो आप चैप्टर्स को समझते हैं, लेकिन एग्जाम्स के अंदर क्वेश्चन किस तरह से पूछे जा सकते हैं वो आप यहाँ से देख सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें आपको मिल जाएगी, प्रीवियस ईयर्स जो है क्वेश्चंस पेपर्स भी मिल जाएंगे इसके अंदर, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें। और इसमें नई बात क्या है, ये 2025 यानी 24 और 25 के अकॉर्डिंग है, तो आप इसे परचेज करते हैं तो ये नए सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको मिल जाएगा, आपके एग्जाम्स के लिए बहुत अच्छा होगा और अपना स्कोर आप अच्छा कर सकते हैं अगर आप इससे पढ़ते हैं तो। चलिए बाकी वीडियो में आगे की तरफ चलते हैं हम। इसके चैप्टर्स को अगर हम देखें, हमने अभी डिस्कस किया था कि आपके जो है आठ चैप्टर रहेंगे पार्ट वन वाली बुक के अंदर, तो इसके आप आठ के आठ चैप्टर्स देख सकते हैं। एक चीज़ आपको नोट कर ले कर लेनी है, क्योंकि ये सिलेबस आपका सिर्फ जो है इंग्लिश मीडियम में दिया जाता है, तो हम आपको हिंदी मीडियम में भी इसको समझा रहे हैं। एंड हिंदी मीडियम में कुछ जो है हो सकता है कमियां, या कमियां ना कह के आप जैसे इंग्लिश मीडियम में इस चैप्टर का नाम क्या है, nature and significance of management. जब हम इसे हिंदी में करते हैं ना तो थोड़े से वर्ड यहाँ पे आ, जैसे आप देखते हैं ना, जैसे जल हो गया, जल को नीर भी कहा जाता है, ठीक है, तो ऐसे ही जब हम इसे ट्रांसलेट करते हैं तो थोड़े से चेंज हो जाते हैं इंग्लिश में। जैसे प्रबंधन लिखा हो यहाँ पे एंड बुक के अंदर प्रबंध लिखा हुआ था आपका, तो इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ये भी ठीक है और वो भी ठीक है। प्रबंधन की प्रकृति और महत्व, तो ये आपका चैप्टर का नाम है। एंड इसके अगर आप टॉपिक्स देखें तो कुछ इस तरह से ही आपके हिंदी मीडियम में मैंने टॉपिक भी आपके लिख दिए कि ये ये चीज़ें आपको पढ़नी है। बाकी आप इंग्लिश मीडियम में टॉपिक्स यहाँ पे देख सकते हैं। इससे आपको क्या होगा, आसानी होगी पढ़ाई करने में। चैप्टर्स को पढ़ेंगे आप तो ये फोकस रहेगा आपके, ये ये टॉपिक आपके क्लियर हो गए कि नहीं हुए। तो ये चैप्टर वन के टॉपिक है, हिंदी और इंग्लिश दोनों ही मीडियम में है, आप इसे देख सकते हैं। चलिए चैप्टर नंबर टू की तरफ आए तो चैप्टर नंबर टू का नाम है प्रबंधन के सिद्धांत सिद्धांत, ठीक है। एंड इसके अगर आप टॉपिक देखें तो ये तीन टॉपिक है जो आपको पढ़ने होंगे हिंदी मीडियम में, एंड इंग्लिश मीडियम में देखें तो ये आपके तीन टॉपिक है। एंड चैप्टर का नाम है प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट। इसके आप जो है पॉइंट्स देख सकते हैं, यानी टॉपिक्स देख सकते हैं। ये ये टॉपिक आपको पढ़ने हैं इस चैप्टर के अंदर। चलिए चैप्टर नंबर थ्री की तरफ आते हैं। चैप्टर नंबर थ्री जिसका नाम है व्यावसायिक वातावरण, एंड इसके आप टॉपिक्स देख सकते हैं, ये टॉपिक रहेंगे जो आपको पढ़ने हैं। एंड इंग्लिश मीडियम में देखें तो बिजनेस एनवायरनमेंट इस चैप्टर का नाम है, एंड इसके आप टॉपिक यहाँ पे देख सकते हैं। चलिए चैप्टर नंबर फोर की तरफ चले। चैप्टर नंबर फोर इसका नाम है नियोजन, एंड इसके आप टॉपिक देख सकते हैं। ये टॉपिक्स आपको पढ़ने होंगे इस चैप्टर के अंदर। एंड चैप्टर नंबर फोर को इंग्लिश मीडियम में देखें तो इस चैप्टर का नाम है प्लानिंग, एंड इसके आप टॉपिक्स देख सकते हैं जो आपको कवर करने हैं इस चैप्टर में। आगे की तरफ आए, चैप्टर नंबर फाइव इसका नाम है, चैप्टर नंबर फाइव इसका जो नाम है वो है आयोजन। तो पहले चैप्टर नंबर फाइव एक बार देख लेते हैं हम। ये है आयोजन एंड इसके आप टॉपिक्स देख सकते हैं। ये ये टॉपिक रहेंगे जो आपको करने होंगे। इंग्लिश मीडियम में देखिए ऑर्गेनाइजिंग इस चैप्टर का नाम है एंड इसकी ये इंग्लिश मीडियम में आप टॉपिक्स देख सकते हैं।
चलिए चैप्टर नंबर सिक्स की तरफ आए। इस चैप्टर का नाम है स्टाफिंग एंड इस चैप्टर के टॉपिक आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये टॉपिक चार टॉपिक दिए हुए ये आपको पढ़ने हैं इस चैप्टर के अंदर। इंग्लिश मीडियम में देखिए स्टाफिंग एंड इसके यहाँ पे इंग्लिश मीडियम में आप टॉपिक्स देख सकते हैं। चलिए आगे की तरफ चले हम। चैप्टर नंबर है सेवन, इस चैप्टर का नाम है निर्देशन एंड इसके आपको टॉपिक दिख रहे होंगे। ये हिंदी मीडियम में कुछ इस तरह से है एंड इंग्लिश मीडियम में चैप्टर नंबर सेवन डायरेक्टिंग कुछ इस तरह से इसके टॉपिक है। तो ये आप देख सकते हैं इस चैप्टर में आपको ये ये चीज़ें पढ़नी होगी। चैप्टर नंबर एट जो कि लास्ट चैप्टर है इस बुक का, वो है आपका नियंत्रण एंड इसके आप तीन टॉपिक देख रहे हैं। ये टॉपिक्स आपको पढ़ने होंगे इस चैप्टर के अंदर। एंड इंग्लिश मीडियम में देखें कंट्रोलिंग, कंट्रोलिंग इस चैप्टर का नाम है एंड इसके आप टॉपिक यहाँ पे देख रहे हैं। तो ये चैप्टर्स के और चैप्टर के मैंने आपको टॉपिक बताए, आई होप कि आप समझ गए होंगे। इससे आप जो है पढ़ते वक्त जब आप किताब पढ़ते हैं तो आप पता कर पाते कि ये टॉपिक मेरे क्लियर हुए कि नहीं हुए, क्योंकि जब सिलेबस दिया जाता है तो उसके अंदर टॉपिक भी मेंशन किया जाता है। जैसे चैप्टर वन दिया हुआ है एंड चैप्टर वन में जो है यहाँ पे टॉपिक भी ये मेंशन करते हैं चैप्टर वन के अंदर कि कौन कौन से टॉपिक आपको कवर करने हैं, ठीक है। तो ऐसे ही जो है आपको जल्दी मिलेगा नहीं, कोई बताता भी नहीं है जब सिलेबस बताया जाता है। अगर आप यूट्यूब पे भी सर्च करेंगे तो सिर्फ आपको जो है सिलेबस में जो है चैप्टर्स बता दिए जाते हैं कि ये चैप्टर्स पढ़ने हैं, लेकिन आपको टॉपिक नहीं बताया जाता। अगर आप टॉपिक पढ़ लेते हैं तो इससे आप फोकस कर पाते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपको फिर एन सी ई आर टी ही पढ़नी है। एन सी ई आर टी अच्छी बुक है, लेकिन आप जब आपको टॉपिक पता चल गया तो आप जिनके पास आ, बुक नहीं होती है या आपके पास मान लीजिए कोई बुक नहीं है तो आप सिलेबस पता कर लेते हैं, तो इससे आप ऑनलाइन भी स्टडी कर पाते हैं। जैसे नियंत्रण वाला चैप्टर ले लीजिए, तो इसमें आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं अवधारणा होता क्या है और इसका महत्व क्या है, तो इससे आप अपने क्वेश्चंस या टॉपिक को क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। योजना और नियंत्रण के बीच संबंध क्या होते हैं, नियंत्रण की प्रक्रिया में कौन-कौन से चरण होते हैं, तो ये आप गूगल करके भी पढ़ाई कर सकते हैं। जरूरी नहीं है फिर आप जो है बुक ही पढ़े, ठीक है। बुक अच्छी है, एन सी ई आर टी बुक अच्छी होती है, आप उसे पढ़ें, लेकिन आप उसके बिना भी पढ़ाई कर पाते हैं जब आपको सिलेबस पता चल जा, चल जाता है चैप्टर के साथ साथ जब आपको टॉपिक भी पता चल जाता है, ठीक है। तो आई होप कि आपको सिलेबस समझ आ गया होगा। बाकी ये था आपका सिलेबस, आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। बाकी ये चीज़ें जो है मिड टर्म के सिलेबस में इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि ये फाइनल एग्जाम्स के लिए होते हैं, मार्क्स वेटेज कितने, ठीक है। आई होप कि आप सिलेबस समझ गए होंगे। बाकी आपकी सेकंड बुक है जिसका सिलेबस जो है ये आपका है ही नहीं, जो मिड टर्म एग्जाम है उसमें आपका ये सिलेबस नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। बाकी आपका यहीं तक था वीडियो। आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। ये बच्चे कमेंट ना करें कि सर आपने सेकंड बुक नहीं बताई। मिड टर्म के सिलेबस में सिर्फ आपकी जो पार्ट वन वाली जो बुक है वही पूछी जा रही है, पार्ट टू नहीं पूछी जा रही, इसीलिए मैं आपको पार्ट वन तक बताया हूँ। यही था आज का वीडियो। आई होप कि आप सभी को वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें।
एंड अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे आपको एक सब्सक्राइब का बॉक्स दिखेगा, जहां सब्सक्राइब लिखा होगा, आप उस पर क्लिक करने के बाद बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट कर लेंगे। तो इससे होगा क्या, हम जब भी कोई नई वीडियो डालेंगे तो आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाया करेगी और आप हमारी वीडियोस को सबसे पहले देख पाओगे। बाकी oswalpublishers का मैंने आपको जैसे business studies का जो है क्वेश्चन बैंक दिखाया, ऐसे ही और भी सब्जेक्ट के क्वेश्चन बैंक है। अगर आप उसे परचेस करना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, आप वहां से परचेस कर सकते हैं। चलिए बाकी यही था आज का वीडियो, मिलता हूं आपसे अगली और एक्साइटिंग वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।